अगर आप सूरज की तरह चमकना चाहते हैं तो पहले सूरज की तरह जलना सीखना होगा। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है चार सितंबर और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की PDF फाइल वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, तो उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे बनाए गए वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज करेन्ट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेलों के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी के रूप में किसे नामित किया गया है? यानी एशियन गेम 2018 में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इकी रिकाको को। ठीक है, इकी रिकाको को। आपको बता दें दोस्तों, अठारहवें एशियाई खेलों का जो तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में दो सितंबर को इनका समापन हो गया है। ठीक है, और एशियाई खेलों में पहली बार जो तो दो शहरों ने मेजबानी की थी, जकार्ता और पालेमबांग ने। और जापान की 18 वर्षीय तैराक जो हैं रिकाको इकी अठारहवें एशियाई खेलों में सबसे सफल एथलीट रही हैं। ठीक है, तो ये जापान के, ये भी आपको याद रखना है। और आपको बता दें रिकाको ने कुल छः गोल्ड मेडल अपने नाम किए, टोटल सिक्स गोल्ड मेडल अपने नाम किए हैं। इसके अलावा बता दें कि वह इन खेलों में छः सिक्स गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली तैराक हैं और उन्होंने छः स्वर्ण और दो रजत सहित कुल आठ मेडल अपने नाम किए, टोटल आठ मेडल अपने नाम किए हैं। ठीक है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि उन्हें जकार्ता पालेमबांग एशियाई खेलों में मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी घोषित किया गया। और आपको बता दें कि एशियन गेम्स के हिस्ट्री में सड़सठ साल के इतिहास में वह एम पी वी अवार्ड पाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। ठीक है, यानी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर पाने वाली पहली खिलाड़ी बन गई हैं। और आपको बता दें कि इंडोनेशिया की बारह वर्षीय बुंगा जो नियामस ने एशियाई खेलों में एक नया इतिहास रच दिया है। उन्होंने महिलाओं की स्केट बोर्ड स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। ठीक है, क्या नाम है उनका? बुंगा नियामस ने एशियाई खेलों में नया इतिहास रच दिया। उन्होंने महिलाओं की स्केट बोर्ड में स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा आपको बता दें कि वह एशियाई खेलों के इतिहास में पदक हासिल करने वाली सबसे कम उम्र की एथलीट बन गई हैं, इंडोनेशिया की बारह वर्षीय बुंगा नियामस। ठीक है, और आपको बता दें कि भारत के लिए भी यादगार खेल रहा, जिसमें अपना भारत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए पंद्रह गोल्ड और चौबीस रजत और तीन कांस्य के साथ टोटल सिक्सटी नाइन मेडल जीते हैं और पदक तालिका में आठवें स्थान पर था। ठीक है, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा एशियन गेम्स से रिलेटेड। हालांकि मैं एशियन गेम्स से रिलेटेड आपको वीडियो दे चुका हूँ, उसमें सारे क्वेश्चन कवर हैं, आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर आई बटन पे भी दे दूंगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, वहीं दोस्तों बात करें राही सरनोबत की, तो आपको बता दें कि राही सरनोबत ने जो तो शूटिंग में भारत के लिए इन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया है और ये ऐसा करने वाली भारत की पहली महिला शूटर बन गई हैं। ठीक है, तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। उसके अलावा यहाँ पे बात करें नीरज चोपड़ा की, नीरज चोपड़ा दोस्तों भारतीय जो दल गया था उसके ध्वजवाहक कौन थे भारतीय दल के? वो थे नीरज चोपड़ा। ठीक है, नीरज चोपड़ा उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे और समापन समारोह में जो तो रानी रामपाल थी ध्वजवाहक। ठीक है, समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थी? रानी रामपाल, जबकि उद्घाटन समारोह के ध्वजवाहक थे नीरज चोपड़ा। तो ये फैक्ट आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। उसके अलावा आपको कुछ और फैक्ट बता देता हूँ। सेपक टकरा में भारत ने जो तो पहला पदक जीता है। ठीक है, सेपक टकरा में भारत ने पहला पदक जीता है। और आपको राही सरनोबत के बारे में बता चुका हूँ, एशियाई खेलों में शूटिंग में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। और विनेश फोगट कुश्ती में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। ठीक है, और दोस्तों इसके अलावा यह पहली बार था जब भारतीय कबड्डी टीम ने स्वर्ण नहीं जीता, स्वर्ण जीतने में असफल रही थी। ठीक है, तो एशियन गेम्स में जो 2018 में सबसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर के रूप में किसे नामित किया गया? तो जापान की इकी रिकाको को। इन्होंने टोटल आठ मेडल यानी छः गोल्ड मेडल जीते हैं। ठीक है, तो ये पहले क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है, तो आप इसी तरह हर क्वेश्चन को लास्ट तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी किन तीन देशों की यात्रा पर गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों साइप्रस, बुल्गारिया और चेक गणराज्य। कौन कौन से तीनों देश हैं? साइप्रस, बुल्गारिया और चेक गणराज्य, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, तीनों। चलिए अब इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों, इन तीनों देश के बारे में। तो बता दें साइप्रस की जो कैपिटल है वो है निकोसिया और मुद्रा है यूरो। ठीक है, साइप्रस की राजधानी है निकोसिया और करेंसी है यूरो। बुल्गारिया की राजधानी है सोफिया और करेंसी है बुल्गारियाई लेव। ठीक है, बुल्गारिया की राजधानी क्या है? सोफिया और करेंसी है बुल्गारियाई लेव। और चेक गणराज्य की राजधानी है प्राग और करेंसी है कोरोना। हालांकि कई बार बैंक और SSC एग्जाम में ये पूछ लेता है, इसलिए आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने साइप्रस, बुल्गारिया और चेक गणराज्य के तीन देशों की आठ दिवसीय दौरे की शुरुआत की है और वह फर्स्ट लेडी सविता कोविंद के साथ हैं। ठीक है, आपको बता दें कि राष्ट्रपति कोविंद तीन यूरोपीय देशों के नेताओं के साथ संबंधों को गहरा बनाने के लिए विशेष रूप से आर्थिक क्षेत्र की बातचीत करेंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि वह साइप्रस निकोस अनस्तासीड्स के जो राष्ट्रपति हैं साइप्रस के वार्ता करेंगे और साइप्रस राष्ट्रपति हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को भी संबोधित करेंगे। ठीक है, साइप्रस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को जो भी तो राष्ट्रपति संबोधित करेंगे और साइप्रस यूनिवर्सिटी में एक व्याख्यान देंगे और वहाँ भारतीय डायस्पोरा को संबोधित भी करेंगे। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको जो है तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा जो इमेज दिखा रहा हूँ, फोटो दिखा रहा हूँ, आज से मैं नई शुरुआत की हूँ। आप बताइएगा मेरा ये प्रयास आपको मेरा ये कैसा लगा। हालांकि इसको दिखाने से पूरी चीज़ें याद हो जाती, इसलिए मैं आपसे कोशिश करूँगा। काफ़ी लोगों ने कमेंट कर थे सर आप उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो है तो समाचार से रिलेटेड आप फ़ोटो दिखा दिया करें ताकि हमको याद रहे, तो इसीलिए मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू पी पी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मार्क रीड को। आपको बता दें कि विश्व के सबसे बड़े संचार सेवा समूह के तत्काल प्रभाव से कंपनी बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और सीईओ और कार्यकारी निदेशक को के रूप में मार्क रीड की नियुक्ति की गई है। ठीक है, मार्क रीड की। आपको बता दें कि उन्होंने यह पद मार्टिन सोरेल के व्यक्तिगत दुर्व्यवहार और कंपनी के संपत्तियों के दुरुपयोग के आरोपों के बाद कंपनी को स्थापित करने के तैंतीस वर्ष बाद डब्ल्यूपीपी के पद से इस्तीफा देने के बाद संभाला है। ठीक है, तो इन्होंने मार्टिन सोरेल के स्थान पर जो तो इन्होंने नई जगह ली है मार्क रीड। तो डब्ल्यूपीपी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका राइट आंसर है मार्क रीड। यहाँ पे बात करें तो टेड्रोस अधानोम की, तो वर्तमान में टेड्रोस अधानोम जो है तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के जो है तो महानिदेशक है। ठीक है, हेड है विश्व स्वास्थ्य संगठन के टेड्रोस अधानोम। और बात करें यहाँ पे विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो इसकी स्थापना होती है सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो यह जेनेवा स्विट्जरलैंड में। स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। सात अप्रैल के दिन ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, इसी दिन स्थापना हुई थी। ठीक है, वहीं बात करें जिम योंग किम की, तो वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं। ठीक है, जिम योंग किम वर्तमान में वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा आता है। ठीक है, और विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे? वाशिंगटन अमेरिका में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय और बांग्लादेश की सीमा बलों के बीच द्विवार्षिक वार्ता की शुरुआत कहाँ पर हुई है? तो भारतीय और बांग्लादेश की सीमा बलों के बीच द्विवार्षिक वार्ता की शुरुआत हुई है नई दिल्ली में, यानी ऑप्शन भी राइट है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि नई दिल्ली में भारतीय और बांग्लादेशी सीमा बलों के बीच द्विवार्षिक वार्ता शुरू हो गई है। सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक जो है यानी बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जो महानिदेशक के के शर्मा ने भारतीय पक्ष का प्रतिनिधित्व किया है और उन्होंने सीमा गार्ड बांग्लादेश के महानिदेशक जो है मेजर जनरल एमडी साफेनुल इस्लाम ने वार्ता में बांग्लादेश पक्ष का नेतृत्व किया है। तो बांग्लादेश की तरफ से किसने नेतृत्व किया? साफेनुल इस्लाम ने। ठीक है, और ये जो तो बांग्लादेश सीमा गार्ड के जो तो महानिदेशक है मेजर जनरल एमडी सफेनुल इस्लाम। आपको बता दें कि बैठक का लक्ष्य दोनों देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर ड्रग्स और नशीले पदार्थों, मवेशी और बंदूक की तस्करी जैसे अंतर सीमा अपराधों जैसे कि जांच में द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाना है। और यह 1975 में शुरू होने के बाद दोनों पक्षों के बीच सैंतालीसवां डीजी स्तरीय सम्मेलन है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, नई दिल्ली में हुआ है। और जो भारत के सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक हैं बीएसएफ के, वो हैं के के शर्मा। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना और राजधानी ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। तो भारतीय और बांग्लादेश की सीमा बलों के बीच द्विवार्षिक वार्ता की शुरुआत कहाँ हुई है? ये हुई है नई दिल्ली में, ये याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में निवेश के मामले में कौन सा देश टॉप पर है? क्वेश्चन है, भारत में निवेश के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है यानी टॉप पर है? तो भारत में निवेश के मामले में शीर्ष देश है वो है मॉरिशस, यानी ऑप्शन है। आपको बता दें कि देश में सबसे ज़्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई करने में के मामले में मॉरिशस शीर्ष स्थान पर है। और आपको बता दें कि वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में देश को लगभग दो हज़ार छः सौ बावन अरब रुपए रुपए का एफडीआई मिला। इससे पिछले वित्त वर्ष में दो हज़ार सोलह सत्रह में आपको बता सत्रह में यह जो तो आंकड़ा पच्चीस सौ अठहत्तर अरब रुपए का था, जबकि दो हज़ार सत्रह अठारह में छब्बीस सौ बावन अरब रुपए का।
और आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार प्रत्यक्ष विदेशी निवेश करने वाले देशों में मॉरिशस के बाद दूसरा स्थान है सिंगापुर का, ठीक है। सेकंड नंबर पर सिंगापुर है, ठीक है। और इससे पिछले वित्त वर्ष में यह आंकड़ा क्रमशः नौ सौ उनचास अरब रुपये लगभग चार सौ बासठ अरब रुपये का था। तो भारत में निवेश के मामले में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन है मॉरिशस और सेकेंड नंबर पर है सिंगापुर। अगला क्वेश्चन है, मॉरिशस की बात करें यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा आपको और बता दें, मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुइस और अभी मॉरिशस में हाल ही में जो तो ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करेंट अफेयर्स का। ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में। ये आप बिल्कुल याद रख, रख लीजिएगा, आगामी एग्जाम जरूर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डिजिटल ग्राम का उद्घाटन किसने किया है? तो हाल ही में डिजिटल ग्राम का उद्घाटन किया है स्मृति ईरानी ने, यानी ऑप्शन है राइट है। आपको बता दें कि एक सितंबर दो हज़ार अठारह को केंद्रीय वस्त्र मंत्री स्मृति ईरानी ने उत्तर प्रदेश के अमेठी में डिजिटल गांव का उद्घाटन किया है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के अमेठी में डिजिटल गांव का उद्घाटन किया है। और डिजिटल गांव परियोजना के तहत लोगों को 206 कार्यक्रम उपलब्ध होंगे। इसके अलावा इसमें एक वाईफाई चौपाल, एलईडी बल्ब निर्माण, सैनिटरी पैड, साथ ही पीएम डिजिटल साक्षरता पहल करने के लिए एक इकाई शामिल है, ठीक है। तो हाल ही में डिजिटल ग्राम का उद्घाटन किसने किया है? ये किया स्मृति ईरानी जी, जो कि वर्तमान में भारत की केंद्रीय वस्त्र मंत्री हैं। वहीं बात करें यहाँ पे पीयूष गोयल की, तो वर्तमान में पीयूष गोयल जी रेल मंत्री के साथ साथ कोयला मंत्रालय भी इनके पास है, ठीक है। वहीं बात करें सुरेश प्रभु की, तो वर्तमान में सुरेश प्रभु जी वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। राजनाथ सिंह आप सबको पता है कि गृह मंत्री हैं वर्तमान में। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी आर माधवन को, ठीक है। आपको बता दें कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच ए एल ने आर माधवन को पाँच साल के लिए इसका अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। और माधवन लखनऊ में कार्यकारी निदेशक के रूप में एच ए एल के सहायक उपकरण प्रभाग का नेतृत्व कर रहे थे। आपको बता दें दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है भारत की एक स्वामित्व वाली एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है, जिसका मुख्यालय बेंगलोर भारत में, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पे? बेंगलोर में है। वहीं बात करें जी सतीश रेड्डी की, तो अभी हाल ही में जी सतीश रेड्डी को दोस्तों डीआरडीओ का नया जो प्रमुख नियुक्त किया गया है जी सतीश रेड्डी को अभी हाल ही में नियुक्त किया गया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बात करें यहाँ पे के सिवान की, तो वर्तमान में इसरो के जो अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर के सिवान हैं, ठीक है। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का नया अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर माधवन को। चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था बिम्स्टेक का नया अध्यक्ष कौन बन गया, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन है श्रीलंका। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज क्वेश्चन क्या है। एशियन गेम्स 2018 में समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक कौन थी? आज का क्वेश्चन है एशियन गेम्स 2018 में समापन समारोह में भारत की ध्वजवाहक कौन बनी? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, आपको ये ज़रूर पता होगा क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही आज जो मैंने आपको फोटो दिखाई है क्वेश्चन से रिलेटेड, कैसा लगा ये प्रयास हमें ज़रूर बताएंगे, ठीक है। चलिए प्लीज़ कमेंट करिएगा, साथ ही साथ डिटेल में कमेंट करिएगा, सारी चीज़ें आप लिखिएगा उस कमेंट बॉक्स में। तो आपका दिन शुभ हो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।